नमस्कार दोस्तों, Maths by Mahipal sir YouTube channel में आपका welcome, स्वागत है। अभी देश में लॉकडाउन चल रहा है तो हमारे ऑफलाइन क्लासें अभी नहीं हो पा रही हैं, इसलिए हमने ऑनलाइन क्लासेज के माध्यम से आपको पढ़ाने का एक प्रयास किया है। तो हम उम्मीद कर रहे हैं आप लोग घर पे हैं, सुरक्षित हैं सभी विद्यार्थियों। मैं राजेश कुमार आपको जनरल साइंस पढ़ाऊंगा और जनरल साइंस में हम लोग देखेंगे, सबसे पहले हम लोग pysics का पार्ट पढ़ेंगे विद्यार्थियों। pysics का पार्ट जो है इसमें से आजकल एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, विशेष रूप से रेलवे के जो एग्जाम्स हैं इनमें। तो हम लोग भौतिक विज्ञान स्टार्ट करते हैं और भौतिक विज्ञान के अंदर हमारा सबसे पहला जो पार्ट होगा हम लोग स्टार्ट करेंगे विद्यार्थियों लाइट वाले चैप्टर से। हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं लाइट वाले चैप्टर से। देखिए विद्यार्थियों, लाइट क्या है, मैंने एक शब्द लिखा है प्रकाश, और प्रकाश का मतलब क्या होता है? प्रकाश का मतलब यह है विद्यार्थियों कि प्रकाश जो है, प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है। प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है। प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है जो दृष्टि संवेदना उत्पन्न करता है। दृष्टि संवेदना उत्पन्न करता है। दृष्टि संवेदना का मतलब यह है विद्यार्थियों कि ये एनर्जी जो है ये जिस वस्तु पर पड़ती है, ये ऊर्जा जिस वस्तु पर पड़ती है वह वस्तु दृश्यमान हो जाती है। कैसे हो जाती है विद्यार्थियों? दृश्यमान हो जाती है। दृश्यमान का मतलब क्या है विद्यार्थियों? इस शब्द का मतलब यह है कि ये प्रकाश जो ऊर्जा है ये जिस वस्तु पर गिरेगी और वह वस्तु दृश्यमान हो जाएगी, इसका मतलब वह वस्तु हमें दिखाई देने लग जाएगी। तो इस प्रकाश का मतलब यह हुआ कि प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है जो हमें वस्तुओं को देखने में सहायता करती है। जो हमें वस्तुओं को देखने में क्या करती है विद्यार्थियों? सहायता करती है। इसके बाद में देखना विद्यार्थियों, प्रकाश के बारे में हम लोग आगे बात करें तो देखो विद्यार्थियों, थोड़ा सा हम लोग एडवांस लेवल लेते हैं प्रकाश के बारे में। तो प्रकाश से एक विशेष प्रश्न भी पूछा जाता है कि प्रकाश जो है, प्रकाश का संबंध कौन सी तरंगों से होता है? तो प्रकाश जो है, प्रकाश का संबंध विद्यार्थियों, प्रकाश का संबंध विद्युत चुंबकीय तरंगों से है। कौन सी तरंगों से है विद्यार्थियों? विद्युत चुंबकीय तरंगों से है। विद्युत चुंबकीय तरंगे क्या होती है विद्यार्थियों? विद्युत चुंबकीय तरंगों का मतलब यह होता है कि ये ऐसी तरंगे होती हैं जिनको संचरित होने के लिए, जिनको संचरित होने के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। इसका मतलब यह है कि ये जो आपकी विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं ये निर्वात में भी संचरित हो सकती हैं। मैंने एक शब्द बोला विद्यार्थियों, निर्वात। मैंने एक शब्द बोला है निर्वात। तो इस निर्वात शब्द का मतलब क्या है? ये दो शब्दों से मिलकर बना है, निर प्लस वात। निर का मतलब तो हो जाएगा विद्यार्थियों नहीं, और वात का मतलब होता है वायु। वात का मतलब होता है वायु। तो एक ऐसा स्थान जहां पर वायु नहीं हो, उस स्थान को हम लोग क्या बोल सकते हैं? निर्वात बोल सकते हैं। इसके लिए एक अंग्रेजी शब्द यूज किया जाता है। अंग्रेजी में निर्वात को बोला जाता है विद्यार्थियों वैक्यूम। क्या बोला जाता है? वैक्यूम बोला जाता है। अब इसके बाद में देखिए, मैंने ये बोला कि प्रकाश एक प्रकार की एनर्जी है और ये वस्तुओं को देखने में सहायता करती है। प्रकाश का संबंध विद्युत चुंबकीय तरंगों से होता है। विद्युत चुंबकीय तरंगों की खास बात यह होती है कि इनको संचरित होने के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। माध्यम की आवश्यकता नहीं है, इसका मतलब ये निर्वात में भी संचरित हो सकती है। ठीक है विद्यार्थियों, इससे आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखना, देखिए विद्यार्थियों, अब हम लोग कुछ एक विज्ञान की शाखा है प्रकाशिकी, इसको हम लोग अंग्रेजी में बोला करते हैं ऑप्टिक्स। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि विज्ञान की वह शाखा जिसमें प्रकाश के गुण, प्रकाश की प्रकृति एवं तरंग से संबंधित अध्ययन किया जाता है, एवं तरंग से संबंधित अध्ययन किया जाता है, उस शाखा को हम लोग क्या बोलते हैं विद्यार्थियों? प्रकाशिकी या ऑप्टिक्स बोलते हैं। ठीक है, अब देखिए हम लोग बात करें प्रकाश के गुणों की, तो सबसे पहले हम प्रकाश के गुणों के बारे में थोड़ी सी चर्चा करते हैं। तो हम सब लोग जानते हैं विद्यार्थियों, आपने भी सुना होगा कि प्रकाश जो होता है, प्रकाश एक सीधी सरल रेखा में संचरित होता है। कैसी रेखा में संचरित होता है? सीधी या सरल रेखा में संचरित होता है। इसके बाद में मान लीजिए ये प्रकाश जो है संचरित हो रहा है और बीच में कोई अवरोधक आ जाता है, तो ये प्रकाश जो है अवरोधक से टकराने पर, से टकराने पर अपनी दिशा को क्या कर लेता है? परिवर्तित कर लेता है। अवरोधक से टकराने पर प्रकाश जो है दिशा को क्या कर लेता है विद्यार्थियों? परिवर्तित कर लेता है। इसके बाद में देखिएगा विद्यार्थियों, हम लोग अगले गुण की बात करें तो प्रकाश का जो वेग है, प्रकाश का वेग जो है विद्यार्थियों सर्वाधिक कहां होता है? निर्वात में। प्रकाश का जो वेग है विद्यार्थियों सर्वाधिक कहां होता है? निर्वात में होता है। और निर्वात में प्रकाश का जो वेग होता है विद्यार्थियों वो कितना होता है, ये प्रश्न परीक्षाओं में भी पूछा जाता है बार बार। तो आप लोगों का आंसर क्या होगा? आप लोगों का आंसर होगा 3 × 10⁸ मीटर प्रति सेकंड। यहां पर मैंने जो यूनिट लिखी है वो लिखी है मीटर प्रति सेकंड, और ये मीटर प्रति सेकंड जो यूनिट होती है विद्यार्थियों ये वेग की इकाई हो सकती है या चाल की इकाई हो सकती है। ठीक है, अब मान लीजिए ये जो वैल्यू मैंने लिखा है ये ऑप्शन में आपको नहीं मिलता है एग्जाम में, तो फिर आपको अगला ऑप्शन चेक करना है। अगले ऑप्शन में आपको वैल्यू लिखा हुआ मिल सकता है 3 × 10⁵ किलोमीटर प्रति सेकंड। अगर इस यूनिट को किलोमीटर में वो चेंज करके लिखेगा तो इसको किलोमीटर में चेंज करके लिखेगा तो इसमें 1000 का भाग लगा देगा, और 1000 का भाग लगाने का मतलब 10 की घात 3, 10 की घात 3 का जब इस संख्या में भाग लगाया जाएगा तो यहां पर 10 की घात कितनी बच जाएगी विद्यार्थियों? 5। ठीक है, तो आपको ऑप्शन में ये मान भी लिखा हुआ मिल सकता है 3 × 10 की घात 5 किलोमीटर प्रति सेकंड। मान लीजिए ये वैल्यू जो है ये भी ऑप्शन में नहीं मिलता है तो आपको कुछ एग्जैक्ट मान भी लिखे हुए मिल सकते हैं जो पुस्तकों में भी देखने को मिलते हैं। तो आपको एक ऐसा मान भी लिखा हुआ मिल सकता है 2,99,776 किलोमीटर प्रति सेकंड। मैंने यहां पर जो यूनिट लिखा है ना, इस यूनिट में किलोमीटर प्रति, इसके आगे भी सेकंड ही लिखा है विद्यार्थियों, आवर नहीं लिखा है। इसका मतलब यह है कि प्रकाश जो होता है इसका वेग सर्वाधिक निर्वात या वैक्यूम में होता है, निर्वात या वैक्यूम में होता है, और करीबन ये एक सेकंड में कितने किलोमीटर चला करता है? 3 लाख किलोमीटर चला करता है। इसका मतलब 2,99,776, तो इसका अप्रोक्सीमेट वैल्यू विद्यार्थियों इतना हो सकता है 3 लाख किलोमीटर प्रति सेकंड। ठीक है विद्यार्थियों, अगर ये वैल्यू आपको मील में लिखी हुई मिलती है ऑप्शन में, क्योंकि एग्जाम्स का थोड़ा सा स्टैंडर्ड बढ़ चुका है तो ऑप्शन थोड़े से कंफ्यूज करने वाले होते हैं, तो आपको जो वैल्यू मिलेगा वो कितना लिखा हुआ मिलेगा? 1,86,310 मील प्रति सेकंड। ठीक है विद्यार्थियों, तो आपको ऑप्शन नंबर ऑप्शन जो है उनमें पहला वैल्यू ये लिखा हुआ मिल सकता है, अगर ये नहीं है तो दूसरा वैल्यू ये भी मिल सकता है, और ये भी नहीं है तो फिर ये मिलेगा, या फिर इन दोनों में से आपको एक वैल्यू लिखा हुआ ऑप्शन में मिलेगा। तो सीधी सीधी बात मैंने क्या बोली विद्यार्थियों, मैंने ये बोली कि प्रकाश का जो वेग होता है सर्वाधिक कहां पर होता है, निर्वात में होता है। ठीक है, उसके बाद में देखिएगा इसके आगे हम लोग बात करें तो प्रकाश का वेग जो है विद्यार्थियों, प्रकाश का वेग आप लोगों ने निर्वात में बताया है, प्रकाश का वेग निर्वात में होता है विद्यार्थियों 3 गुणा 10 की घात 8 मीटर प्रति सेकंड। इसके बाद में देखिएगा प्रकाश का जो वेग होता है वो अलग अलग माध्यमों में अलग अलग हुआ करता है। प्रकाश का वेग अलग अलग माध्यमों में अलग अलग होता है। जैसे निर्वात में मान इतना होता है, अगर हम लोग बात करें विद्यार्थियों वायु की, तो प्रकाश का वेग जो वायु में होता है ना वो निर्वात से थोड़ा सा कम होता है। थोड़ा सा कम होने का मतलब यहां पर जो वैल्यू आ जाएंगे, जो मान होंगे वो कितने होंगे, 2.99 into 10 to the power 8 metre पर सेकेंड। ये मान जो होता है प्रकाश का वेग वायु में इतना हुआ करता है। इसके बाद में देखिएगा विद्यार्थियों, जो पानी होता है, पानी या जल जो है, पानी में जो प्रकाश का वेग होता है वो थोड़ा सा इससे कम होता है। पानी में प्रकाश का जो वेग होता है विद्यार्थियों वो होता है 2.25 into 10 to the power 8 metre पर सेकेंड। ठीक है विद्यार्थियों, इसके बाद में देखिएगा कांच में जो प्रकाश का वेग होता है, कांच में जो प्रकाश का वेग होता है वो इससे भी कम होता है। कांच में प्रकाश का वेग इतना हुआ करता है 2 गुणा 10 की घात 8 मीटर प्रति सेकंड। ठीक है विद्यार्थियों, इसके बाद में जैसे हम लोग बात करें तारपीन के तेल की, तो तारपीन में जो प्रकाश का वेग होता है ना वो विद्यार्थियों इस प्रकार से होता है 2.04 गुणा 10 की घात 8 मीटर प्रति सेकंड। फिर हम लोग नाइलॉन की बात करें तो नाइलॉन में प्रकाश का जो वेग होता है ना वो इतना होता है 1.96 into 10 to the power 8 metre पर सेकेंड। ठीक है विद्यार्थियों, तो ये जो मान मैंने लिखे हैं इनके द्वारा इन सभी मानों को देखकर हम ये बता सकते हैं कि प्रकाश का वेग अलग अलग माध्यमों में अलग अलग हुआ करता है। ठीक है विद्यार्थियों, इसके आगे देखिए आप लोग, ये ऐसा क्यों होता है इसकी थोड़ी सी चर्चा करते हैं हम लोग। तो देखिए विद्यार्थियों, भौतिक विज्ञान में एक वैज्ञानिक का नाम आता है sir Isaac Newton. Sir Isaac Newton, ये जो न्यूटन साहब हैं इनको भौतिक विज्ञान के पितामह बोला जाता है, कहा जाता है फादर ऑफ pysics. कई बार एग्जाम में भी क्वेश्चन आ जाता है कि फादर ऑफ pysics, भौतिक विज्ञान के पितामह कौन है, तो हमारा आंसर क्या होगा, सर आइजैक न्यूटन। ठीक है विद्यार्थियों, इनकी एक पुस्तक भी चलती है, उस पुस्तक का नाम है प्रिंसिपिया नामक पुस्तक। पुस्तक का क्या नाम है विद्यार्थियों, प्रिंसिपिया नामक पुस्तक।
अब देखिए विद्यार्थियों, न्यूटन साहब ने ये कहा कि ये जो सूर्य का प्रकाश है, ये प्रकाश जो होता है विद्यार्थियों सभी प्रकार के रंगों से मिलकर बनता है, अर्थात प्रकाश 7 रंगों से मिलकर बना है, 7 रंगों से मिलकर बना है। ठीक है विद्यार्थियों, अब देखिए ये जो रंग हैं, ये जो कलर्स हैं, इनका क्रम कुछ इस प्रकार से होता है। अगर हम लोग इनको अंग्रेजी में याद रखना चाहें तो इसको बोला जाता है विबग्योर। क्या बोला जाता है विद्यार्थियों? विबग्योर बोला जाता है। इसके अलावा देखिए विद्यार्थियों, अगर हम लोग हिंदी में इसको याद रखा करते हैं तो इसके लिए हम लोग याद करते हैं बैनी आहे पी नाला, बैनी आहे पी नाला। इसका मतलब क्या है विद्यार्थियों, देखना, वी का मतलब होता है वॉयलेट कलर, we का मतलब होता है वॉयलेट कलर, आई का मतलब होता है विद्यार्थियों इंडिगो, बी का मतलब होता है ब्लू और जी का मतलब होता है विद्यार्थियों ग्रीन, वाई का मतलब होता है येलो, ओ का मतलब होता है विद्यार्थियों ऑरेंज और आर का मतलब होता है रेड। ठीक है विद्यार्थियों, अब देखिए ये जो आपका कलर है वॉयलेट कलर, इसका मतलब हम लोग इसको बोला करते हैं बैंगनी रंग है। ये कौन सा रंग है? बैंगनी रंग है। फिर देखिए विद्यार्थियों, आई का मतलब है इंडिगो, और इंडिगो जो कलर होता है ना, इसको हम लोग बोला करते हैं नीला, नहीं बोलते विद्यार्थियों इसको, इसको बोलते हैं नील, इसको बोला करते हैं नील। और नील का मतलब इसको हम लोग जामुनी कलर भी कहते हैं। ठीक है विद्यार्थियों, आजकल जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुस्तक है, 10th class की पुस्तक है, इसमें इस सूत्र को ऐसा लिख दिया है, बे जा बे जा, और यहां आ की जगह इसको लिख रखा है नी है पीनाला। ठीक है, तो आप कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। बे का मतलब बैंगनी, जा का मतलब जामुनी, और इस नी का मतलब होता है विद्यार्थियों नीला, ब्लू का मतलब होता है नीला। और ये जो ग्रीन कलर है इसके बारे में हम सब लोग जानते हैं हरा, ये पीला कलर हो गया विद्यार्थियों, ये नारंगी रंग है, और ये कौन सा है? लाल रंग है। ठीक है विद्यार्थियों, तो न्यूटन साहब के अनुसार ये जो प्रकाश है ये कितने रंगों से मिलकर के बना हुआ है? 7 रंगों से मिलकर के बना हुआ है। और इन रंगों का जो क्रम होता है, इंद्रधनुष में भी यही क्रम हुआ करता है, विबग्योर। ठीक है विद्यार्थियों, अब देखिए इसके आगे हम लोग बात करें तो यहां पर एक बिंदु आएगा तरंग दैर्ध्य। उस तरंग दैर्ध्य के बारे में हम लोग पढ़ेंगे विद्यार्थियों, तो थोड़ा सा आप लोग सुनना। तरंग दैर्ध्य को बोला जाता है वेवलेंथ, तरंग दैर्ध्य को बोलते हैं विद्यार्थियों वेवलेंथ। तो इन रंगों की जो वेवलेंथ होती है वो अलग अलग हुआ करती है। सभी रंगों का जो तरंग दैर्ध्य मान है विद्यार्थियों वो अलग अलग होता है। तो देखिए विद्यार्थियों, जो बैंगनी रंग है, बैंगनी रंग जो है, इस बैंगनी रंग का जो तरंग दैर्ध्य मान होता है, वेवलेंथ होता है, तरंग दैर्ध्य को हम लोग लैम्डा से लिखा करते हैं। किससे लिखा करते हैं? लैम्डा से। और इसका जो तरंग दैर्ध्य मान होता है विद्यार्थियों वो रंगों में सबसे कम होता है, 3969 एंगस्ट्रॉम हुआ करता है। 3969 एंगस्ट्रॉम का मतलब ये सबसे कम है।
और लास्ट में हम लोग जो कलर देखते हैं रेड कलर, लाल रंग जो देखते हैं विद्यार्थियों, लाल रंग का जो तरंगदैर्ध्य मान होता है वो सर्वाधिक होता है 6563 एंगस्ट्रॉम। लाल रंग का जो वेवलेंथ है विद्यार्थियों ये सर्वाधिक होता है और इसका जो मान होता है वो कितना होता है 6563 एंगस्ट्रॉम। तो ये जो रंग होते हैं इन रंगों में बैंगनी रंग का तरंगदैर्ध्य मान सबसे कम और लाल रंग का तरंगदैर्ध्य मान सबसे ज्यादा। ठीक है विद्यार्थियों, अब देखिए ये जो प्रकाश होता है, ये प्रकाश का जो अगला गुण अगर हम लोग उसकी बात करें तो प्रकाश जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है, प्रकाश जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है, एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो इसका तरंगदैर्ध्य मान जो है विद्यार्थियों ये परिवर्तित हो जाता है। तरंगदैर्ध्य मान यदि परिवर्तित हो जाएगा, तरंगदैर्ध्य मान परिवर्तित हो जाएगा तो उसका वेग भी बदल जाएगा विद्यार्थियों। इसका मतलब ये हुआ कि प्रकाश जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाएगा तो इसका वेग जो होगा ना, ये वेग क्या हो जाएगा विद्यार्थियों, बदल जाएगा। ठीक है, हमारे भौतिक विज्ञान में एक फॉर्मूला हुआ करता है v बराबर n lambda. इसका मतलब ये है कि ये तो है वेग और n का मतलब होता है विद्यार्थियों आवृत्ति, जिसको हम फ्रीक्वेंसी बोला करते हैं, और इस लैम्डा का मतलब आप समझ गए तरंग दैर्ध्य। ठीक है विद्यार्थियों, यदि हम लोग इस लैम्डा का मान बढ़ाएंगे तो वेग का मान क्या होगा, बढ़ेगा, और लैम्डा का मान अगर हम कम करते हैं तो v का मान क्या हो सकता है, कम हो सकता है। अर्थात मेरा कहने का मतलब यह है कि यदि हम लोग तरंग दैर्ध्य का मान परिवर्तित करें तो ये जो भौतिक राशि है आपकी वेलोसिटी, ये क्या होगी, चेंज होगी। तो प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो इसका तरंग दैर्ध्य मान परिवर्तित हो जाता है, जिसके कारण से इसका वेग क्या हो जाता है, परिवर्तित हो जाता है। ठीक है विद्यार्थियों, अब देखिए कुछ नेक्स्ट पॉइंट हम लोग पढ़ें तो देखिए विद्यार्थियों, सूर्य से जो प्रकाश है वो पृथ्वी पर कितने समय में पहुंचता है। ऐसे वन लाइन क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं कई बार। तो सूर्य का जो प्रकाश है विद्यार्थियों, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर कितने समय में पहुंचता है, तो आपका आंसर होगा विद्यार्थियों 499 सेकंड। कितना होगा विद्यार्थियों, 499 सेकंड। कई पुस्तकों में आपको 500 सेकंड भी लिखा हुआ मिल जाएगा। यदि ऑप्शन में ये वैल्यू नहीं आता है तो इसकी जगह ऐसे हो सकता है, जैसे मान लीजिए मैंने इसको दो टुकड़ों में तोड़ा, 480 सेकंड और ऊपर कितने बचे, 19 सेकंड। इसका मतलब ये हुआ 480 सेकंड का मतलब 8 मिनट और 19 सेकंड। तो सूर्य का जो प्रकाश है विद्यार्थियों वो पृथ्वी पर 8 मिनट 19 सेकंड में पहुंचता है। मान लीजिए ऑप्शन में ये वैल्यू नहीं आता है तो इसकी जगह 500 सेकंड भी लिखा हुआ आपको मिल सकता है। ठीक है, तो आप लोग जब 500 सेकंड होगा तो यहां पर आप लोग लिख देना 8 मिनट 20 सेकंड। ठीक है विद्यार्थियों, कई पुस्तकों में आपको ये वैल्यू अगर एग्जैक्ट वैल्यू लिखा हुआ दिखेगा तो 8 मिनट 16.6 सेकंड भी लिखा हुआ मिल सकता है। ठीक है विद्यार्थियों, तो सूर्य का जो प्रकाश है वो पृथ्वी पर पहुंचने में 499 सेकंड लेता है। ठीक है विद्यार्थियों, इसके बाद में देखिए अगले क्वेश्चन की बात करें हम लोग तो जो चंद्रमा से परावर्तित प्रकाश होता है, चंद्रमा से परावर्तित प्रकाश जो होता है विद्यार्थियों, चंद्रमा से परावर्तित प्रकाश पृथ्वी पर कितने समय में पहुंचता है? तो बहुत कम समय लेता है विद्यार्थियों, 1.28 सेकंड। यहां पर मैंने सेकंड लिखा है, इसका मतलब लगभग ये जो मान है 1.5 सेकंड है, 1.5 सेकंड से भी कम समय में पहुंच जाता है। ऐसा क्यों हुआ विद्यार्थियों? देखिए, पृथ्वी से चंद्रमा की अगर हाइट की मैं बात करूं तो लगभग पृथ्वी से चंद्रमा की जो हाइट है विद्यार्थियों वो है 3,84,000 किलोमीटर। और अभी कुछ समय पहले मैंने बोला था कि प्रकाश का जो वेग है निर्वात में वो कितना होता है, 3 लाख किलोमीटर प्रति सेकंड। ठीक है विद्यार्थियों, तो एक सेकंड में जो परावर्तित चंद्रमा से प्रकाश होगा वो 3 लाख किलोमीटर पर चल जाएगा और 0.28 सेकंड जो है इसमें आपकी 84,000 किलोमीटर की जो डिस्टेंस है वो तय हो जाएगी। तो विद्यार्थियों, चंद्रमा से जो परावर्तित प्रकाश होता है वो पृथ्वी पर 1.28 सेकंड में पहुंचता है। ठीक है विद्यार्थियों, दो क्वेश्चन तो ये पूछे जाते हैं। इसके बाद में देखिए एक क्वेश्चन यहां पर पूछा जाता है कि जो प्रकाश का वेग है, प्रकाश के वेग की गणना करने वाला, प्रकाश के वेग की गणना करने वाला प्रथम वैज्ञानिक कौन था जिसने प्रकाश के वेग को मापने का सफलतम प्रयास किया था? तो उस वैज्ञानिक का जो नाम आता है विद्यार्थियों, प्रकाश के वेग की गणना सर्वप्रथम एक वैज्ञानिक है और उस वैज्ञानिक का नाम है रोमर। तो प्रकाश के वेग की गणना सर्वप्रथम रोमर नामक वैज्ञानिक ने की थी। और रोमर नामक वैज्ञानिक ने कैसे किया था विद्यार्थियों ये सब है। रोमर नामक वैज्ञानिक ने जो हमारा बृहस्पति जो ग्रह है, जुपिटर जो प्लेनेट है, इसके उपग्रहों की गति को देखा था। इसके उपग्रहों की गति को देख करके जुपिटर प्लेनेट, बृहस्पति ग्रह की जो उपग्रह हैं, उसके सैटेलाइट जो हैं, उनके ग्रहों की गति को देख करके प्रकाश के वेग की गणना का सफलतम प्रयास किया था। तो विद्यार्थियों ये प्रश्न पूछा जाए कि प्रकाश के वेग की गणना सर्वप्रथम किसने की थी, तो हमारा आंसर होगा रोमर नामक वैज्ञानिक ने की थी। ठीक है विद्यार्थियों, इसके आगे हम लोग बात करें तो आपको एक विशेष रूप से एक बिंदु याद रखना है कि प्रकाश के वेग का क्रम किस प्रकार से होता है विद्यार्थियों। प्रकाश के वेग का जो क्रम है, इतना हमें पता हो गया कि प्रकाश का जो वेग है वो अलग अलग माध्यमों में अलग अलग होता है। तो प्रकाश के वेग का क्रम अगर हम लोग लिखना चाहें तो हम इस प्रकार से लिख सकते हैं कि प्रकाश का वेग सर्वाधिक होता है निर्वात में, और निर्वात से कम होगा विद्यार्थियों वायु में, और वायु से कम अगर हम लोग बात करें तो वायु की जगह जैसे मान लीजिए हम लोग गैसीय माध्यम लेते हैं तो यहाँ पर गैसीय माध्यम बोल सकते हैं कि गैसों में होगा, और गैसों से कम किस में होगा विद्यार्थियों, द्रवों में होगा, और द्रवों से कम किस में होता है, ठोसों में। इसका मतलब ये हुआ कि प्रकाश का वेग सबसे कम जो होगा वो किस में होगा, ठोसों में होगा। जैसे मैं यहां पर द्रवों की जगह मान लीजिए जल लिख देता हूं, ठीक है विद्यार्थियों, तो वायु से वेग जो है कम किस में होगा, जल में होगा, और जल से कम यदि ठोस माध्यम में कांच लिखता हूं तो यहां पर मैंने लिख दिया कांच, तो कांच में जो है जल की तुलना से क्या होगा, प्रकाश का वेग कम होगा। ठीक है विद्यार्थियों, तो हम लोग देखें तो प्रकाश का वेग सर्वाधिक तो होगा निर्वात में, इससे कम गैसों में, गैसों से कम द्रवों में, और द्रवों से कम किसमें होगा, ठोसों में होगा। ठीक है विद्यार्थियों, ये थे प्रकाश के कुछ गुण, ये प्रकाश के गुण थे। फिर देखिए विद्यार्थियों, अगला पॉइंट होता है प्रकाश की प्रकृति। तो प्रकाश की प्रकृति के बारे में देखिए अलग अलग वैज्ञानिकों के अलग अलग मत हैं। प्रारंभिक काल में जो है वैज्ञानिकों ने ये कहा कि प्रकाश जो है छोटे छोटे कणों के रूप में चलता है। न्यूटन ने भी यही कहा कि प्रकाश जो है छोटे छोटे कणों के रूप में चलता है। लेकिन कुछ प्रभाव हैं जैसे प्रकाश विद्युत प्रभाव है, काम्पटन प्रभाव है, इनकी व्याख्या तो हम लोग इस कणीय सिद्धांत के द्वारा कर पाते हैं, लेकिन और भी प्रकाश के कुछ प्रभाव होते हैं जैसे परावर्तन, अपवर्तन, विवर्तन, व्यतिकरण, ध्रुवण। तो ये जो सारे के सारे सिद्धांत हैं, घटनाएं हैं, इनकी व्याख्या हम लोग कणिका सिद्धांत के द्वारा नहीं कर सकते। तो उसके बाद में जो वैज्ञानिक आते हैं उन्होंने कहा कि प्रकाश की जो प्रकृति है वो कैसी है विद्यार्थियों, तरंगीय है। ठीक है, तो प्रकाश की प्रकृति के बारे में दो मत हैं। कुछ वैज्ञानिक बोलते हैं प्रकाश की प्रकृति कणीय है और कुछ वैज्ञानिक बोलते हैं प्रकाश की प्रकृति तरंगीय है। ठीक है विद्यार्थियों, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि प्रकाश की जो प्रकृति वर्तमान में मानी जाती है वो मानी जाती है द्वैत प्रकृति। द्वैत प्रकृति मानी जाती है, ड्वेल नेचर मानी जाती है कि प्रकाश की जो नेचर है वो नेचर कैसी है, ड्वेल नेचर है, कणीय प्रकृति भी है और तरंगीय प्रकृति भी है। तो ये प्रकृति का जो पॉइंट है इसको थोड़ा हम आगे डिस्कस करेंगे जब हम प्रकाश की कुछ घटनाएं पढ़ लेंगे। ठीक है विद्यार्थियों, अब देखिए आप लोग इसके आगे, जैसे अभी मैंने बोला प्रकाश के कुछ प्रभाव हैं, परावर्तन, अपवर्तन, तो इसके बारे में जनरली क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो हम लोग थोड़ा सा एक प्रभाव की चर्चा करते हैं। सबसे पहले जैसे हम लोग पढ़ते हैं विद्यार्थियों प्रकाश का अपवर्तन। प्रकाश का अपवर्तन, प्रकाश का जो अपवर्तन है इसको अंग्रेजी में कहा जाता है विद्यार्थियों रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। अंग्रेजी में इसको कहा जाता है रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। देखिए विद्यार्थियों, प्रकाश का, सॉरी यहां पे मैंने अपवर्तन लिख दिया, प्रकाश का परावर्तन पढ़ेंगे हम लोग। प्रकाश का परावर्तन, तो इसको बोला जाता है रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। देखिए विद्यार्थियों, परावर्तन क्या होता है। सबसे पहले तो हम लोग क्या करते हैं, एक अपारदर्शी पृष्ठ लेते हैं। अपारदर्शी पृष्ठ का मतलब यह है कि इस पृष्ठ का जो एक भाग है, इस एक भाग के ऊपर पॉलिश की हुई है। पॉलिश करने का मतलब ये जो पृष्ठ है ये अपारदर्शी हो गया, और इस अपारदर्शी पृष्ठ को हम लोग बोल सकते हैं परावर्तक पृष्ठ। इसको बोल सकते हैं विद्यार्थियों परावर्तक पृष्ठ। अपारदर्शी पृष्ठ को क्या बोल सकते हैं? परावर्तक पृष्ठ बोल सकते हैं। ठीक है विद्यार्थियों, अब देखिएगा ये जो परावर्तक पृष्ठ है, इस परावर्तक पृष्ठ पर किसी प्रकाशिक स्रोत से, मान लीजिए कोई भी लाइट का सोर्स है, जैसे यहां पर सनलाइट जो है, ये हम लोग यहां से एक प्रकाश की जो किरण है इस परावर्तक पृष्ठ पर आपतित करते हैं। ठीक है विद्यार्थियों, तो ये जो प्रकाश की किरण है इस पृष्ठ से टकराती है और टकराकर इसी माध्यम में वापस लौट जाती है। देखिए विद्यार्थियों, यहां इस प्रकाशिक स्रोत से जो प्रकाश किरण इस प्रकाश परावर्तक पृष्ठ पर आपतित हुई है, इसको हम लोग बोला करते हैं आपतित किरण। इसको कहते हैं विद्यार्थियों आपतित किरण। ये आपतित किरण यहां परावर्तक पृष्ठ से टकराकर इसी माध्यम में वापस परावर्तित होती है, तो इस किरण को नाम दिया जाता है परावर्तित किरण। इस किरण को नाम दिया जाता है विद्यार्थियों परावर्तित किरण। फिर देखिए यहां पर मैं एक काल्पनिक किरण खींचता हूं और ये काल्पनिक किरण जो होती है इस परावर्तक पृष्ठ पर अभिलंब होती है, नॉर्मल होती है। ठीक है विद्यार्थियों, ये अभिलंब जो होती है इस परावर्तक पृष्ठ के साथ 90 डिग्री का कोण बनाती है। 90 डिग्री का कोण बनाती है, तो इसको हम लोग नाम दे देते हैं मान लीजिए mn, और इस mn को बोलेंगे हम लोग अभिलंब। ठीक है विद्यार्थियों, तो यहां पर तीन पॉइंट मैंने लिखे हैं। पहला पॉइंट मैंने लिखा है आपतित किरण, दूसरा पॉइंट मैंने लिखा अभिलंब। तो अभिलंब जो है एक काल्पनिक किरण है जो इस परावर्तक पृष्ठ पर 90 डिग्री का कोण बनाती है।
ये आपतित किरण इस पृष्ठ से टकराने के बाद पुनः जाती है, तो इस किरण को हम लोग बोलते हैं परावर्तित किरण। ठीक है विद्यार्थियों, अब देखिए आगे बात करूं तो ये जो आपतित किरण है और ये जो अभिलंब है, इन दोनों के बीच में जो कोण बनता है, इस कोण को हम लोग बोला करते हैं विद्यार्थियों आपतन कोण। इसको बोलते हैं आपतन कोण। और आपतन कोण को हम लोग लिखते हैं आई से। आई का मतलब है इंसिडेंट एंगल। आई का मतलब क्या होगा? Incident angle. तो आपतित किरण तथा अभिलंब के मध्य जो कोण बना, इस कोण को हम लोगों ने नाम दिया आपतन कोण। ठीक है विद्यार्थियों, इसके बाद में देखिए अभिलंब तथा परावर्तन कोण के परावर्तित किरण के बीच में जो कोण बना है, इसको हम लोग बोलते हैं परावर्तन कोण। और परावर्तन कोण को हम लोग लिखा करते हैं आर से, और इसको अंग्रेजी में हम लोग बोलते हैं विद्यार्थियों रिफ्लेक्टिव एंगल। इसको बोलते हैं रिफ्लेक्टिव एंगल। तो विद्यार्थियों यह है इंसिडेंट एंगल और यह है रिफ्लेक्टिव एंगल। अब आप लोग देखिए ये जो पूरी घटना हुई, इस घटना को हम लोग बोला करते हैं परावर्तन। इसको क्या बोला करते हैं विद्यार्थियों? परावर्तन। तो इसकी परिभाषा अगर हम लोग बोलें तो कुछ इस प्रकार से होगी कि जब कोई प्रकाश किरण किसी परावर्तक पृष्ठ पर आपतित होती है और इस पृष्ठ से टकराने के पश्चात इसी माध्यम में वापस लौट जाती है, तो इस पूरी घटना को परावर्तन कहा जाता है। इस पूरी घटना को क्या कहा जाता है विद्यार्थियों? परावर्तन कहा जाता है। ठीक है विद्यार्थियों, अब देखिए इसके आगे अगर हम लोग बात करना चाहें तो परावर्तन के नियम आते हैं। तो परावर्तन के दो नियम हुआ करते हैं विद्यार्थियों। आप लोग इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले ले थोड़ा सा, ठीक है, आगे बात करते हैं फिर। देखिए विद्यार्थियों, अगला जो बिंदु है हमारा परावर्तन में, वो है परावर्तन के नियम। परावर्तन के जो नियम है विद्यार्थियों, दो नियम है परावर्तन के। पहला नियम तो ये है, देखिए विद्यार्थियों परावर्तन की घटना कुछ इस प्रकार से थी। ये था परावर्तक पृष्ठ, ये थी आपकी आपतित किरण, और ये मैंने अभिलंब खींचा था, और ये थी आपकी परावर्तित किरण। ठीक है, यहां पर जो एंगल बना था उसको आपतन कोण कहा था हमने, और यहां पर जो एंगल बना था इसको हमने परावर्तन कोण कहा था। तो देखिए पहला जो नियम होता है परावर्तन का, वो नियम क्या है कि आपतित किरण, सबसे पहला जो नियम है परावर्तन का, आपतित किरण कोमा अभिलंब और परावर्तित किरण तीनों एक ही तल में स्थित होते हैं।
तीनों एक ही तल में स्थित होते हैं। ठीक है विद्यार्थियों, देख लीजिए आप लोग, आपतित किरण, अभिलंब और परावर्तित किरण तीनों एक ही तल में स्थित हैं। ठीक है, तो ये तो है परावर्तन का पहला नियम। दूसरा नियम क्या है विद्यार्थियों? दूसरा नियम यह है कि परावर्तन की घटना में आपतन कोण का मान और आपतन कोण जो आई है इसका मान बराबर होता है सदैव किसके? परावर्तन कोण के। इसका मतलब यह हुआ कि आपतन कोण आई का जो मान है वो परावर्तन कोण आर के क्या होगा? बराबर होगा। ठीक है विद्यार्थियों, अब आपतन कोण और परावर्तन कोण के बारे में आप लोग जानते ही हैं कि ये हमेशा किसके साथ मापे जाते हैं? अभिलंब के साथ मापे जाते हैं। किसके साथ मापे जाते हैं विद्यार्थियों? अभिलंब के साथ मापे जाते हैं। तो परावर्तन के दो नियम हैं, आपतित किरण, अभिलंब, परावर्तित किरण, तीनों जो हैं एक ही तल में स्थित होते हैं। दूसरा नियम क्या कहता है? आपतन कोण का मान परावर्तन कोण के मान के बराबर होता है। ठीक है विद्यार्थियों, अब देखिए कुछ छोटे से क्वेश्चन डिस्कस करते हैं हम लोग परावर्तन के नियम पर आधारित है। तो देखना आप लोग, जैसे मैंने एक क्वेश्चन यहां पर लिख रहा हूं मैं, देखिएगा आप लोग। एक प्रकाश किरण किसी परावर्तक पृष्ठ के साथ 20 डिग्री के कोण पर, 20 डिग्री के कोण पर आपतित होती है, 20 डिग्री के कोण पर आपतित होती है, तो परावर्तन कोण का मान बताइए। तो परावर्तन कोण का मान बताइए। देखिए विद्यार्थियों, प्रश्न को आप लोग ध्यान से समझें कि प्रकाश किरण जो है वो परावर्तक पृष्ठ के साथ कितने डिग्री का कोण बना रही है? 20 डिग्री का। देखना, ये मान लीजिए आपकी आपतित किरण है और ये आपका अभिलंब है विद्यार्थियों, और ये है आपकी परावर्तित किरण। तो यहां प्रश्न में कहा गया है कि प्रकाश किरण जो है वो परावर्तक पृष्ठ के साथ, न कि अभिलंब के साथ। देखिए विद्यार्थियों, ये जो एंगल बनेगा यहां पर, ये एंगल कौन सा होगा? ये वाला होगा कि ये जो प्रकाश किरण है ये परावर्तक पृष्ठ के साथ कितने डिग्री का कोण बना रही है? 20 डिग्री का कोण बना रही है। ठीक है, तो ये वाला कोण आपको दिया गया है। अब हम लोग परावर्तन कोण का मान कैसे बता सकते हैं? परावर्तन कोण का मान हम लोग तब बता सकते हैं जब हमें किसका पता हो? आपतन कोण के मान का। तो आपतन कोण का मान कितना होगा विद्यार्थियों? ये जो पूरा आपका कोण है, ये पूरा जो एंगल है, ये 90 डिग्री का है, और 90 डिग्री में से ये इतना था जो आपका कोण है ये कितना है? 20 डिग्री का। ठीक है विद्यार्थियों, तो जो शेष कोण बचा, इंसिडेंट एंगल जो है आपका, ये कितना प्राप्त हो जाएगा आपको? 70 डिग्री का। ठीक है, तो इंसिडेंट एंगल जब 70 डिग्री है तो आपका रिफ्लेक्टिव एंगल भी कितना होगा? 70 डिग्री, 70 डिग्री। ठीक है विद्यार्थियों, तो आपतन कोण का मान 70 डिग्री, तो परावर्तन कोण का मान भी कितना हुआ? 70 डिग्री हुआ विद्यार्थियों। ठीक है विद्यार्थियों, देखो हमने एक प्रयास किया है इस YouTube channel के माध्यम से आपको पढ़ाने का तो आपका भी थोड़ा सा कर्तव्य बनता है, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा। Thank you.